Hello everyone, I hope you all are doing well and learning from my videos. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक हमारा एडिटोरियल पब्लिश हुआ है the trouble of Indian aviation industry. अब आपको पता है इंडियन एविएशन इंडस्ट्री हमारी एयरलाइन जो फ्लाइट्स वगैरह होती है इनके रिगार्डिंग बात करते हैं। तो इस एडिटोरियल में क्या कहा है कि जो हमारा गो फर्स्ट है ना, उसका दिवालिया घोषित हो गया। ये जो हमारी एयरलाइन है गो फर्स्ट का, इसका दिवालिया घोषित हो गया। और जो हमारा डायरेक्टर जनरल है एविएशन का, तो इन्होंने कहा है, डायरेक्टली मना किया है कि इमीडिएटली आपको अपनी टिकट्स की सेलिंग्स को स्टॉप करना पड़ेगा। और इसका दिवालिया क्यों घोषित हुआ है, उसका रीज़न है कि फेल हो गया था क्या इसको ऑपरेट करने में, इसके अंदर जो सर्विस वगैरह सेफ्टी वगैरह ये प्रोवाइड कर रहे थे ना, एफिशिएंट एंड रिलायबल थिंग, उनमें ये फेल हो गया था, इन्होंने अच्छे से नहीं किया। और इसका जो सेकंड रीज़न ये है कि जो इसका स्लोवेस्ट इंजन मैन्युफैक्चर है, जो इंजन का है ना वो स्लोवेस्ट इंजन मैन्युफैक्चर है, और इसके अंदर कॉस्ट भी ज़्यादा लग रही है इसको ऑपरेट करने में, तो ऑपरेशन में भी इसकी ऑपरेट करने में कॉस्ट ज़्यादा है। तो ये हमारा रीज़न, ये चीज़ें फेस की जा रही है जो हमारी गो फर्स्ट की एयरलाइंस है। तो इसके रिगार्डिंग हमारा ये एडिटोरियल है। तो अब इसमें बात चल रही है कि जो हमारा आई ए Indian aviation sector है, ठीक है, आई ए जो सेक्टर है हमारा, ये हमारा कितना बड़ा है, कितना बिग है। तो जैसा कि हमारा बात की जा रही है अभी जो मार्च 2023 की बात कर रहे हैं, अभी जो रिपोर्ट आई है इसमें क्या कहा है कि हमारा जो डोमेस्टिक कैरियर फ्लू है ना वो मतलब 13 मिलियन पैसेंजर को मतलब वन ईयर में हम लेके गए कि लास्ट ईयर से और इस ईयर का कंपेयर करेंगे तो 13 मिलियन, ठीक है, पैसेंजर्स ने ट्रैवल किया है जो डोमेस्टिक थी, ठीक है। डोमेस्टिक फ्लाइट्स वो होती है लाइक आप अपनी ही कंट्री में एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, लाइक दिल्ली से आप कोलकाता चले गए, कोलकाता से बेंगलोर चले गए, तो ऐसे अगर आप एक ही अपने ही एरिया में, अपने ही जो आपकी बाउंड्रीज़ के अंदर है, टेरिटरीज के अंदर है, उस एरिया में अगर ट्रैवल करते हो तो वो डोमेस्टिक फ्लाइज होते हैं। तो इसमें क्या थर्टीन मिलियन 2023 में देखा गया। तो अभी यही डाटा क्या कह रहा है कि जो हमारा 2024 है इसके अंदर क्या देखने को मिल सकता है, 140 मिलियन अंदाज़ा लगाया कि ये हमारे डोमेस्टिक जो फ्लाइट्स है ना ये हमारी हो सकती है, इतनी फ्लू हो सकती है, ठीक है। ये हमारा आने वाला अंदाज़ा लगाया है जो हमारे सिविल एविएशन के वो है ना मेंबर, उन्होंने ये चीज़ बताई है। अब जो एक और चीज़ इन्होंने अंदाज़ा लगाया कि आने वाले, ठीक है, आने वाले ट्वेंटी साल बाद, ठीक है, आने वाले कमिंग ट्वेंटी ईयर्स के बाद जो हमारा एविएशन सेक्टर है इसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी देखी जाएगी। लाइक आने वाले 20 साल के अंदर जो हमारे इंडिया है ना वो हैंडल करेगा एवरी ईयर 1.3 बिलियन पैसेंजर्स, ठीक है, billion passenger in domestic flights, इतने पैसेंजर डोमेस्टिक फ्लाई में होंगे एवरी ईयर देखने को मिलेंगे, ठीक है, एनुअली।
तो ये आने वाले 20 साल में ऐसा हो सकता है, क्योंकि जितनी स्पीड से हमारा aviation industry, aviation sector grow कर रहा है ना, उसके हिसाब से ये चीज़ है। तो करंटली जो है हमारे इंडिया में आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए, करंटली हमारे पास 148 एयरपोर्ट्स हैं, ठीक है, 148 एयरपोर्ट, और आपको पता है कुछ एयरपोर्ट्स बन भी रहे हैं। तो करंटली हमारे पास इतने, और हमारा जो एयरपोर्ट है, मतलब जो इंडिया की एयर इंडस्ट्री है ना, एयरलाइन एविएशन इंडस्ट्री है, तो इसमें क्या है, हमारा थर्ड बिगेस्ट डोमेस्टिक मार्केट है, ठीक है, थर्ड बिगेस्ट डोमेस्टिक मार्केट है किसके लिए, जो फ्लाइंग करते हैं डोमेस्टिक, जो अपनी कंट्री में ज़्यादा फ्लाइंग घूमते हैं उनके लिए। तो थर्ड डोमेस्टिक मार्केट है हमारा इंडिया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके साथ ये जो डोमेस्टिक मार्केट में इसको जो काउंट कर रहे हैं ना, इसमें कैपेसिटी टर्म बहुत ज़्यादा लोग इंडिया में हैं जो कि ट्रैवल करते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और 2023 के हिसाब से जो डाटा आया है ना, तो सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक फ्लाइज कौन लेके गया है, तो सबसे ज़्यादा हमारी बात की, की जा रही है जो इंडिगो है। इंडिगो आपने सबने सुना होगा, इंडिगो हमारा बहुत ज़्यादा फेमस है और आपको भी पता है इंडिगो की ही फ़्लाइट का जो रेट वगैरह सर्विसेज वगैरह बहुत अच्छी है। तो इंडिगो सबसे ज़्यादा मार्केट को कवर अप करता है, जो डोमेस्टिक मार्केट है ना, इसमें इंडिगो मतलब 56% से ज़्यादा मार्केट को कवर करके चलता है। और इसके बाद हमारी एयर इंडिया आ गई, विस्तारा आ गई, तो इनका बहुत कम है, बहुत लो डोमेस्टिक कवरेज है कि नो डोमेस्टिक मार्केट पे लीड कर रखा है। तो लीड करने में सिर्फ इंडिगो है जिसने हमारा डोमेस्टिक मार्केट पे लीड कर रखा है। अब जो फाइनेंशियली क्या क्या इशू देखने को मिल रहे हैं, जो हमारा Indian Aviation Sector है, इसमें फाइनेंशियली क्या क्या प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है, हमें उसके बारे में पता होना चाहिए। तो अगर फाइनेंशियली की मैं बात करूं तो हाई कंपटीशन हमें देखने को मिलता है कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, क्योंकि जो एविएशन सेक्टर है ना, ये हमारा बहुत ज़्यादा ग्रोइंग सेक्टर है, तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल रहा है। अब इन द फ्यूचर इसमें बहुत ज़्यादा अपवर्ड चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, तो आने वाले साल में बहुत मतलब इसमें बेनिफिट, मतलब हमारी इकोनॉमी को बहुत सपोर्ट करेगा। लाइक हाई कंपटीशन में हम इसको ऐसे समझ सकते हैं, अगर एक ने किसी टिकट का प्राइस फाइव थाउजेंड किया है तो दूसरा क्या करेगा, उससे कॉम्पिटिशन के चक्कर में उसका रेट नीचे कर देता है। तो इसी कॉम्पिटिशन में है ना, ये अपना ही लॉस कर रहे हैं। और क्योंकि ग्रोइंग सेक्टर है एविएशन, बट ये एक दूसरे को देख देख के फेयर में वो करते हैं बढ़ा उतार, तो उसकी वजह से हमें दिक्कत देखने को मिल रहा है फाइनेंशियली वे में, ठीक है। सेकंड हमारा आ रहा है फाइनेंशियल डिफिकल्टीज। अब फाइनेंशियली आप कंपटीशन के चक्कर में आपने वो तो दिक्कतें देख ही रहे हो, उसमें फिर हमें नुकसान भी हो रहा है इनकी जो एयरलाइन है, तो इसमें डिफ़िकल्टीज क्या क्या देखने को मिले। लाइक अगर मैं बताऊं तो जो डोमेस्टिक फ्लाइज है और रीजनल फ्लाई है ना, आपको पता होगा कि इस 2023 के आसपास जो 17 एयरलाइन है जो कि बंद हो चुकी है, ठीक है, उन्होंने काम करना अपना बंद कर दिया बिकॉज कि ये ना इस जो सिस्टम है ना कि एक ने कम किया तो उससे कम आपने फेयर के ऊपर ये खेल रहे हैं कॉम्पिटिशन में, तो उसी के चक्कर में इन्होंने फेयर इतना कम कर दिया कि लाइक इनको बाद में ना इनका जो पूरा पूरा सिस्टम है ना कि फ्लाई कर पा रहा है ऊपर, तो उसमें वो पैसे को वो नहीं कर पाए अरेंज, ठीक है। उसकी वजह से लो टिकट प्राइस की वजह से इनका फाइनेंशियली दिक्कत देखने को मिल रहा है। तो ये फाइनेंशियल डिफिकल्टी है क्योंकि वो टिकट का प्राइस इतना कर देते हैं कि उनका सारे के सारे लाइक आप एयरपोर्ट का भी जो रनवे है वहाँ का भी आप खर्चा नहीं निकल पा रहे हो, जो आपका फ्यूल है उसका भी नहीं निकल पा रहे हो, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। और इसके बाद अनइवन मार्केट, हमारी जो इसकी फाइनेंशियली की वो है ना वायबल, उसकी अनइवन मार्केट भी देखने को मिलती है। अब अनइवन मार्केट शेयर कैसे कि लाइक आपको पता है एयर इंडिया और इंडिगो, इंडिगो की जैसे मैंने बता बता दी, इंडिगो बहुत ज़्यादा मार्केट को कवर कर रहा है 56%, ठीक है। तो ये मतलब 56 से 80% पूरा मार्केट इसने कवर अप कर रखा है। और जो इसके बाद स्पाइस जेट हो गया और जो अदर है ना, इनके पास है ना मतलब 10 से लेके 20% जो है मार्केट कवरेज है। तो अनइवन मार्केट की किसी को तो बहुत अच्छी टिकट्स वगैरह लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवल करने की वो इच्छुक जता रहे हैं और कई जगह क्या है लोग नहीं दिखा रहे, ठीक है। तो ये भी बहुत बड़ा इशू देखने को मिल रहा है फाइनेंशियली वे में। अब हमारे आपको पता है जैसे कि हम कुछ भी पढ़ते हैं तो हमें चैलेंजेस पढ़ने होते हैं। अब इंडिया में क्या क्या चैलेंजेस देखे जा रहे हैं, ठीक है, हमें तो अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया का पता होना चाहिए। तो इंडिया में जो बिगेस्ट चैलेंज हमें देखने को मिल रहा है ना, A T F. A T F क्या है हमारा, जो हमारा एविएशन टरबाइन फ्यूल होता है। टरबाइन फ्यूल क्या होता है, जिससे हमारा वो चल रहा है, क्या चल रही है हमारी फ्लाइट चल रही है, एयरलाइंस चल रही है। तो इसकी जो हमारे ना कॉस्ट बहुत ज़्यादा है इंडिया के अंदर। अब इसकी कॉस्ट कर रहे हैं तो ये हाई कॉस्ट है और इसके पता है टैक्स पेबल है, इसके ऊपर टैक्स लगता है अलग से। लाइक इस पर हमारा जीएसटी नहीं लगता, लाइक जीएसटी होता है पाँच परसेंट अठारह परसेंट, नहीं, उससे अलग से इस पर टैक्स लगता है जो कि चालीस से पचास परसेंट इसके ऊपर हमारा टैक्स लगता है, ठीक है। ये इतना एक्सपेंसिव हो गया, उसके साथ टैक्स ज़्यादा है। और इसके अंदर क्या है, जेट फ्यूल जो होता है ना, इसके ऊपर अलग से अगर लेता है तो इसके ऊपर थर्टी परसेंट जितना जेट फ्यूल है ना उसका भी टैक्स लगता है। तो इस पर टैक्स की बहुत ज़्यादा वो बरपार हो रही है, जिसके जिस फ्यूल से हमारा ये फ्लाइट्स चलती है, रनवे पे जो उड़ती है, हवा में उड़ती है, तो ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है इंडिया के अंदर, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल रहा है। सेकेंड हमारा हाई लीज कॉस्ट, ठीक है। अब हाई लीज लीज कॉस्ट क्या है कि जो हमारा ये एयरपोर्ट बनाते हैं हम, ठीक है, एयरपोर्ट बनाते हैं, अब इंडिया के अंदर देख लो, दूसरी कंट्री में देख लो, ये हम एक जगह बना रहे हैं ना जहाँ पे हम अपने एयरलाइंस को, इनको सारी चीज़ों को रख सकें। तो यहाँ पे पता है हमारी ज़्यादातर ज़मीन है ना लीज पे है, तो जितना एट्टी परसेंट तो लीज पे है हमारी, ठीक है, जहाँ पे ये हमारी फ्लाइट्स वगैरह होते हैं एट्टी परसेंट हमारी लीज पे है। अब उस लीज पे जितने है ना उस पर ना टैक्स भी बहुत लगता है, ठीक है। अब उसमें जितना अगर हम कम कमा रहे हैं तो उसका पंद्रह परसेंट रेवेन्यू है ना डायरेक्टली लीज पे चले जाता है, जितना लीज पे दे रखा उसका टैक्स भरने में, उसका रेंट देने में, एनुअली जो उस पर लग रहे हैं चार्जेस, तो उसमें चले जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंजेस इंडिया में देखने को मिल रहा है। अब तीसरा हमारा आता है डॉलर रुपी वोलेटिलिटी, ठीक है, वोलेटिलिटी। इसके अंदर क्या होता है कि जो हाई ऑपरेशन हो रहे हैं हमारे डॉलर के और रुपए के, आपको पता है हमारे बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। यूएस का एक डॉलर हमारे 86 रुपीज़ के इक्वल है, 86 या 82 के। तो अब ये सोचो वहाँ पे अगर किसी ने कोई जगह लिया अपने इनके लिए, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह जाए तो उसमें भी बहुत ज़्यादा वेरियंस है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो जिसकी वजह से है ना बहुत वो देखने को मिल रहा है, तो कॉस्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, उसकी वजह से दिक्कत आ रही है। ये भी चैलेंजेस इंडिया को फेस करने के फेस किया जा रहा है। इसके बाद हाई सर्विस चार्ज जो हमारे इसके अंदर होते हैं, हाई सर्विसेज चार्ज होते हैं। कोई भी सर्विस अगर ले रहे हैं इसकी मेंटेनेंस वगैरह के लिए तो उसके लिए भी दिक्कत देखने को मिल रही है। और उसके साथ साथ लो टिकट चार्जेस, टिकट के चार्जेस लो कर रहे हैं दूसरे को जो देख देख के, ठीक है, टिकट के जो फेयर है उनको लो कर रहे हैं दूसरे को देख के, उनसे कंपटीशन करने के चक्कर में, तो इससे भी दिक्कत हो रही है। लाइक सर्विस, आपको पता है कि अब वहाँ पे कितने सारे हमारे पायलट्स होते हैं, पायलट्स के साथ साथ हमारी जो होते हैं अदर भी एक्सपेंसेस होते हैं, हर चीज़ को मेंटेन करना होता है, हर एक की क्लीननेस भी का ध्यान रखना पड़ता है। और आपको पता है कोई भी अगर एयरलाइन मतलब एक कोई भी फ़्लाइट अगर टेक ऑफ करेगी तो उसमें क्या होगा कि सारी की सारी चीज़ें उसकी देखी जाएंगी कि वो परफेक्ट है या नहीं, कोई मैकेनिक, एक परमानेंट मैकेनिक भी रखा जाता है, तो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। तो इनके अंदर ना सर्विस चार्जेस बहुत ज़्यादा और टिकट के बहुत ज़्यादा लो कर रहे हैं, तो ये भी चैलेंज है इंडिया के अंदर। अब हाई ट्रेनिंग कॉस्ट, ठीक है, अगर किसी को ट्रेनिंग करनी है तो हाई ट्रेनिंग कॉस्ट होती है। अब ट्रेनिंग आपको पता है एक तो पायलट स्टडी होता है हमारी, ठीक है, आपको पायलट स्टडी पता है जिसमें हम एक ना इमेजिनरी, ठीक है, जगह बनाते हैं जहाँ पे ना लोग उसको लगता है कि हम ओरिजिनल जगह पे और उसकी प्रैक्टिस करते हैं, तो एक हमारे वो होते हैं। तो हाई ट्रेनिंग के जो होते हैं कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा लग रहा है, जो उसके क्रू मेंबर होंगे, जो पायलट्स चलाते हैं, तो इनके लिए भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, बहुत पैसा लगता है, इसमें भी दिक्कत आती है। और जैसे आपको पता है हमारे पास पायलट्स की शॉर्टेज देखने को मिलती है, क्योंकि हमारे पास जो है ना इसकी ट्रेनिंग करवाने की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ज़्यादा मतलब चार्जेस लगते हैं, बहुत पैसा लगता है, तो नहीं हो पाती, ठीक है। ये हमारे अब चैलेंजेस हो गए हैं। तो चैलेंजेस के बाद आपको अपॉर्चुनिटीज़, अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। अब इन चैलेंजेस से अगर हम लड़ेंगे तो ये हमारा, क्योंकि एविएशन सेक्टर बहुत ज़्यादा ग्रोइंग सेक्टर है, तो हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। अब हमारा जो इंडिया के अंदर जो अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रहा है, जो 2027 तक इंडिया ने सोचा है कि जो हमारे एयरक्राफ्ट के जो प्रोजेक्ट को हम इंक्रीज़ कर देंगे कितनी की स्पीड से, 1100 की स्पीड से इसके जो साइजेस है। और इसमें हम क्या चीज़ करेंगे, जो इनकी डिमांड्स है मेंटेनेंस की, उनको भी फुलफिल करने की कोशिश करेंगे कि हम मेंटेन कर पाएँ, ठीक है, अदर जो कंट्रीज़ हैं उनके मुकाबले थोड़ी कम कॉस्ट में।
अब इसके अंदर जो एम आर ओ है, ठीक है, मेंटेनेंस, रिपेयर, ओवरहोल, इनको हम सारी चीज़ को इकट्ठे लेके चलेंगे, इसको हम बोल देते हैं एम आर ओ, ठीक है। इसको हम कई बार पढ़ेंगे तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एम आर ओ। तो इनको भी देखने को, देखने को मिल रही है। उसके साथ साथ फैसिलिटी भी इंक्रीज हो रही है इंडिया के अंदर due to double digit growth के हिसाब से। लाइक आपको पता है बहुत ज़्यादा लोग जो है प्रेफर करते हैं फ्लाइट से जाना, तो उसके लिए हमें अब लोग ज़्यादा जा रहे हैं तो पैसा भी ज़्यादा आएगा, उसके साथ फैसिलिटीज़ भी इंक्रीज होगी, उनकी ग्रोथ भी होगी। अब इंडिया के अंदर अपॉर्चुनिटी तो है, आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। अब डेवलपमेंट इन इंडिया कैसे कर रहा है, तो इसकी डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं तो जो हमारे एविएशन इंडस्ट्री है ना, तो इसके अंदर क्या प्लानिंग चल रही है, जो हमारे नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट की स्टेट हमारी गुवाहाटी हो गई, ठीक है, गुवाहाटी हो गई, इंटर रीजनल हब है जो अलग अलग हमारे हो गए, हैदराबाद, बेंगलुरु और क्या नाम है दिल्ली से जितने भी ये सारी जगह है हम इनको कनेक्ट कर पाए। तो हम नॉर्थ ईस्ट जगह पे है ना, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में हम इसको कोशिश कर रहे हैं कि हमारी एविएशन इंडस्ट्री को ग्रो कर पाए। जो हमारी ए ए आई है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसने क्या है, गुवाहाटी के अंदर भी एक हमारा इंटर रीजनल हब बनाने की सोची है। अब इंटर रीजनल हब क्या होता है, इंटर रीजनल हब होता है हमारा जो कि जहाँ से हमारी इंटरनेशनल फ्लाइट जाएंगी, ठीक है, दिल्ली, हैदराबाद, बेंगलोर से लेके हमारे सारे के सारे गुवाहाटी जाएंगे, गुवाहाटी से डायरेक्टली वो हमारी बाहर जा पाएंगे। तो ये हमने इसके लिए जो हमारी अथॉरिटी ऑफ इंडिया है एयरपोर्ट की, उसने ये चीज़ कर दिया है, ठीक है, पास कर दिया, तो इस पर भी काम चल रहा है। दूसरा हमारा जो public private public partnership programme है, इसने भी जो बहुत सारे एयरपोर्ट डेवलप करने की सोची है कि इन द फ्यूचर 2025 तक की काफ़ी सारे तीन से चार बड़े बड़े एयरपोर्ट देखने को मिल सकते हैं, तो इसने भी अपना एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है। इसके साथ साथ जो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इसका भी विजन है कि 2030 तक कि जो एयर इंडस्ट्री है हमारी इंडिया की टॉप हो, मतलब पूरे वर्ल्ड में हम टॉप पे लाने की सोच रहे हैं जो हमारी एयर इंडस्ट्री है। तो ये हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का विजन है, ठीक है। और इसके साथ साथ हमारा आपको पता है कि हमारा नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बारे में आपने सुना होगा, जो कि ग्रीनफील्ड एरिया में हो रहा है जेवर यूपी के अंदर। तो इसके अंदर डेवलपमेंट का पूरा अच्छे से प्रोग्राम चल रहा है, जहाँ पे क्या होगा अगर वो सारी चीज़ें लग जाएगी तो आपको भी पता है कि अगर वो इतने सारे हमारा अच्छा सा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप हो गया तो उसमें वहाँ के लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट भी इंक्रीज हो सकती है, एनकरेजमेंट, मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट में भी बेनिफिट देखने को मिल सकता है। अब जैसे मैंने आपको ये सारी की सारी चीज़ें बता दी है, अब इसमें आपको पता होना चाहिए कॉन्क्लूजन, ठीक है, कि इस पूरे एडिटोरियल में राइटर क्या कहता है कि आपको इसका क्या कॉन्क्लूजन हो सकता है। तो इसके कंक्लूजन में कहते हैं राइटर जो है हमारे, वो कहते हैं कि जो हमें एनहेंस करना पड़ेगा जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है एविएशन सेक्टर का, जो एयरलाइन है, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर को हमें एनहेंस करना पड़ेगा, बहुत अच्छा करना पड़ेगा, जिससे बहुत फ्यूचर में चीज़ें अच्छी देखने को मिल सकती हैं। सेकंड जो हमारा उड़ान इनिशिएटिव है, अब उड़ान इनिशिएटिव आपको पता है उड़े देश का आम नागरिक। तो इसके थ्रू क्या कह रहे हैं कि इसके अंदर और भी ज़्यादा प्रोजेक्ट लेके आने चाहिए और अच्छे से काम करना चाहिए। तो हमें जितने भी हमारे उड़ान इनिशिएटिव के थ्रू क्या कर रहे हैं कि जितने भी हमारे ऑन गोइंग वो चल रहे हैं इनिशिएटिव, तो उनको कंप्लीट करने, जो प्रोजेक्ट है उनको अच्छे से ऑन द टाइम, टाइम से पहले, टाइम के बाउंडेड मैनर के अंदर हमें इसको कंप्लीट करना पड़ेगा। उससे क्या होगा, हमारे इंटरनेशनल जो एयरपोर्ट वगैरह होंगे उनको भी एंगेज करना पड़ेगा और इसके साथ, इसके साथ हमारा बहुत अच्छा काम हो सकता है इन द फ्यूचर। ठीक है, गवर्नमेंट का क्या इंटेंशन है कि जो हमारा इंडिया है ना उसको ग्लोबल हब बनाना है, किसका, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस के लिए। तो गवर्नमेंट को एक पूरा इनिशिएटिव लेना है, पूरा इंटेंशन जो है इनकी कि हम अपने जो इंडिया को है ना ग्लोबल हब बनाएंगे, कि यहाँ पे जितना भी मेंटेनेंस वगैरह का जो काम हो सके ना बहुत जल्दी हो सके, थोड़े चीप प्राइस पे हो सके और मतलब रिपेयरिंग वगैरह बहुत अच्छे से हमारे इंडिया के अंदर हो सके। जैसे कि आपको पता है अगर हम स्पेस की बात करते हैं हमारे इसरो की, तो आपको पता है हम कितने चीप कॉस्ट में अब किसी भी उसको स्पेस सैटेलाइट को हम अंतरिक्ष में भेज देते हैं। अभी हमने सिंगापुर की भी हेल्प की, तो हम क्या सोच रहे हैं जो एयर ये एविएशन सेक्टर है इसमें बहुत सारा एक्सपेंसिव, बहुत पैसा लगता है, तो हमने क्या सोचा कि हम ग्लोबल हब बनाएंगे इंडिया को, किसके लिए, जो हम मेंटेनेंस रिपेयर वगैरह रखते हैं ना इसको, मेंटेनेंस ऑफ रिपेयर हमारे जो होते हैं, जो ये एयरलाइंस होते हैं इनके लिए। ठीक है, उसके साथ साथ हमने कन्वर्जेंस भी करा है कि जो हमारे सिविल एमआरओ और डिफेंस सेक्टर के अंदर हमारी जो एयरलाइन है इसको हम लॉन्ग टर्म प्लान लेके चलेंगे, और जो हमारे शॉर्ट शॉर्ट स्किल पर्सन होंगे ना उनको भी मतलब स्किल्ड बनाने की कोशिश करेंगे। एड्रेस क्या है कि ठीक है जो हमारा एविएशन है इनको हम मिक्स कर लेंगे कि जो आर्मी के होते हैं, डिफेंस के होते हैं और हमारे इसके हैं, तो ये इकट्ठे मिलके एक लॉन्ग टर्म पीरियड की तरह गोल की तरह वर्क कर सकते हैं। और ये हमारा है। और दूसरा हमारा क्या है, हमने जो स्किल्ड मैन पावर है हमारे इंडिया में, आपको पता है इन द फ्यूचर आप मैंने बता दिया कि हमारे एविएशन सेक्टर में बहुत अच्छा ग्रोइंग वो देखने को मिल सकता है। तो हमारे शॉर्ट स्किल्ड पर्सन है जिनके पास स्किल नहीं है, ठीक है, विदाउट स्किल्ड पर्सन है, इनको हमें क्या करना पड़ेगा, स्किल्ड प्रोवाइड करनी पड़ेगी। ठीक है, इनको स्किल्ड किसके थ्रू कोलैब करना पड़ेगा हमें, ओ ई एम हो गया इसके साथ लेके, और जो हमारा ओ ई एम है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर इंडस्ट्री, और एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूट है, ठीक है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के साथ हमें कोलैब करके इनको technology की नॉलेज प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जो एविएशन इंडस्ट्री है हमारी, हम उसको कैसे मैनेज कर सकते हैं, प्रैक्टिसेस वगैरह, मतलब हमें नॉर्मल सिंपल सी भाषा में कहूँगी स्किल्ड पर्सन तैयार करने पड़ेंगे। ठीक है, स्किल्ड पर्सन जो मैन पावर है, आपको पता है इंडिया की इकोनॉमी जो पॉपुलेशन है बहुत हाई है, अगर ये सारे स्किल्ड पर्सन होंगे तो बहुत बेनिफिट होने वाला है इन द फ्यूचर। तो स्किल्ड की हमें वो करनी पड़ेगी। दूसरी हमें आर्ग्यूमेंटिंग फाइनेंसिंग, जो हमारी फाइनेंस है, ठीक है, इसमें जो टरबाइन फ्यूल है इसके ऊपर भी बात करनी पड़ेगी। जो टरबाइन फ्यूल कह रहे हैं ना एटीएफ, टरबाइन फ्यूल को भी जो इसका एक्सपेंसिव है, चार्ज है, इसके प्राइस को हमें मैनेज करना पड़ेगा। अब इसको मैनेज कैसे कर सकते हैं, लाइक चालीस परसेंट टैक्स लग रहा है हमारे फ्यूल के ऊपर, जो टरबाइन फ्यूल है, इसके ऊपर हमें जीएसटी लगा देंगे तो ये हमारे लिए ईजी हो जाएगा। लाइक like, जो हमारा टैक्स लग रहा है वो आपको पता ही है कि इतना ज़्यादा लग रहा है और जीएसटी के अंदर आ जाएगा तो वो पाँच परसेंट अट्ठारह परसेंट इतने उसमें काम हो सकता है, तो हम उसको ईजिली टैकल कर सकते हैं और मैनेज कर सकते हैं। तो ये हमारा कॉन्क्लूजन एक राइटर ने दिया है, ठीक है। आपको और भी अदर भी सोचने चाहिए। इसके साथ साथ हमारा गवर्नमेंट के क्या क्या इनिशिएटिव है, तो गवर्नमेंट जो इसके ऊपर इनिशिएटिव ले रहा है ना, वो ये जीएसटी रेट को रिड्यूस करने की सोच रहा है, जो पाँच परसेंट या अठारह परसेंट जो हमारा आज के टाइम पे आ, क्या नाम है जीएसटी हो रहा है ना रिड्यूस, उसको हमें अठारह परसेंट से आठ पाँच परसेंट कर देना चाहिए। और जो हमारी डोमेस्टिक मेंटेनेंस है उसके लिए भी हमें आ, देखना चाहिए कि हम जो मेंटेनेंस है उसको थोड़े चीप से चीप रे, रेट में कर पाएँ, तो मेंटेनेंस के लिए भी हमारा गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले रहा है। उसी के साथ साथ हमारा इमरजेंसी क्रेडिट गारंटी भी देनी चाहिए, इसकी जो स्कीम है थ्री पॉइंट ज़ीरो, ठीक है, emergency emergency credit line guarantee scheme, ये हमारे थ्री पॉइंट ज़ीरो की स्कीम है जो क्या कहती है कि अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन होगी तो उसको मनी सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट हमारी गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। ये हमारी फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए बात करती है एविएशन सेक्टर में। लाइक एक को दिवाला घोषित हो गया तो दिवाले के लिए उसको अगर सपोर्ट चाहिए तो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर देगी। उसके साथ साथ जो हमारा उड़ान इनिशिएटिव है, उड़े भारत का, उड़े देश का नागरिक, ठीक है, उड़ान, उड़े देश का आम नागरिक, इसने भी कहा है फ्लाइट को प्रमोट करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, लोग इन्वेस्ट करें जो प्राइवेट होते हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू उसके अंदर इन्वेस्ट करें और नए नए हम एयरपोर्ट को बिल्डअप कर सकें और हर पर्सन के लिए मतलब हर एक मतलब लोकल एरिया तक हमारी जो फ्लाइट पहुंच पाए ईजिली, ठीक है। और इसके साथ साथ हमारी आर सी एस उड़ान, आर सी एस उड़ान का क्या मतलब है हमारा, जो हमारी रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है, ठीक है, आर सी एस है regional connectivity scheme with Udan, जो उड़े देश का आम नागरिक, इसको ज्वाइन करके हमें ऐसी वो बनाने पड़ेंगे कि हर जगह से हर पर्सन कनेक्ट हो पाए, कि इसको हम टायर टू और टायर थ्री के तहत हर सिटी को कनेक्ट कर सके और पीपल को ना ईजिली दूसरी जगह पे पहुंचने में आसानी हो चुके। तो ये हमारा पूरा का पूरा एविएशन सेक्टर है। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। हमने जो इसमें आर्टिकल में है, एडिटोरियल में हमने वो चीज़ भी डिस्कस कर लिया और जो हमारा एविएशन सेक्टर है उसमें गवर्नमेंट क्या कर रही है, क्या क्या इनिशिएटिव है और इसका फ्यूचर क्या होने वाला है, हमने इस वीडियो में सब कुछ क्लियर कर दिया। I hope आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी and this video is helpful for you as a exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। And thank you so much for watching my video. Bye bye.